Hello everyone, आज का हमारा topic B A B S C second year advanced calculus exercise 1.2। Exercise 1.2 के अंदर हम यूनिफॉर्मली कंटिन्यूअस के क्वेश्चंस को प्रूव करेंगे। यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस होता क्या है वो हम प्रीवियस क्लास के अंदर सीख चुके हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। तो क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट हमारे पास है show that f of x is equal to root x is uniformly continuous on close interval 1 से 2। हमें ये शो करना है कि ये यूनिफॉर्मली कंटिन्यूअस है, ठीक है जी। तो यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस के अंदर मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी क्या, mod f of x minus के f of y less than epsilon if mod x minus के वाई लेस देन डेल्टा हमारे पास, ठीक है जी। तो अब आप यहाँ पे y के प्लेस पे या x के प्लेस पे आप सिंबल ये भी यूज कर सकते हो, f of x one minus के एफ ऑफ एक्स टू, ठीक है जी, less than epsilon if mod x one minus के x two less than delta, ठीक है। आप ये क्वेश्चन, ये सिंबल भी यूज कर सकते हो, आप ये भी यूज कर सकते हो, ठीक है। आपकी बुक के अंदर इन सिंबल्स पे काम किया हुआ एक्स वन एक्स टू पे, तो हम इसके ऊपर काम कर लेते हैं, ठीक है जी। करते हैं इसको। F of x is equal to root x है, हाँ जी। Let x one comma x two belongs to close interval 1 से 2, ठीक है। Consider epsilon greater than 0 be any number. हमने एक नंबर कंसिडर कर लिया एप्सिलॉन, जो क्या है, ग्रेटर देन 0 है, ठीक है जी। अब बात करते हैं डेफिनेशन की। तो f of x one minus के f of x two is equal to, आप यहां से लिख सकते हो एक्स वन है, यहां पुट कर दो, क्या बनेगा, रूट एक्स वन, यहां पुट कर दो रूट एक्स टू, ठीक है जी। ये हमारे पास बन गया। अब यहां से हमारा जो डेफिनेशन है वो तो फुलफिल नहीं हो रही है, उसमें क्या चाहिए, एक्स वन माइनस के एक्स टू चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो रूट है, तो क्या करो इसका, इसके अंदर ही रैशनलाइजेशन कर दो इसका, ठीक है जी। तो रूट एक्स वन माइनस के रूट एक्स टू, तो रूट एक्स वन प्लस के रूट एक्स टू अपॉन में रूट एक्स वन प्लस के रूट एक्स टू, ठीक है जी। हमने क्या किया, इसका रैशनलाइजेशन कर दिया, ओके। अब यहां से a minus b a plus b, तो ये बनेगा एक्स वन माइनस के एक्स टू, ठीक है जी। और नीचे हमारे पास ये बन जाएगा रूट एक्स वन प्लस के रूट एक्स टू, ठीक है जी। हो गया इतना काम, ओके। नाउ अब हमारे पास हमें सिर्फ ये चाहिए, जो नीचे फंक्शन है इसके वैल्यू को हमें हटाना है। कैसे हटेगी, इसको मान लेते हैं सबसे पहले इक्वेशन नंबर 1। अब देखो जो ये नंबर है एक्स वन और एक्स टू कहाँ से आए हैं, क्लोज इंटरवल 1 2 के अंदर से आए, हाँ जी, आए कि नहीं, हाँ जी आ गए, ठीक है। तो नाउ जो x1 का मोड होगा ये वैल्यू क्या होगी, क्या greater than is equal to one होगी? हाँ जी। मोड x2 की वैल्यू भी क्या होगी, greater than is equal to one होगी, क्योंकि ये वैल्यू किसके अंदर से है, वन टू क्लोज इंटरवल के अंदर से, तो ये वैल्यू वन से तो बड़ी होंगी या वन के इक्वल होंगी, ये भी वन से बड़ी होगी या वन के इक्वल होगी, ठीक है जी। तो therefore mod f of x one minus के एफ ऑफ एक्स टू, ये हमारे पास क्या बन जाएगा, less than is equal to किससे, मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू अपॉन में इसका मोड करेंगे, that is mod x one plus के मोड एक्स टू, ठीक है जी। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास ये क्या बन जाएगा, ये बनेगा हमारे पास मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू अपॉन में ये वन है, ये वन है, तो वन पुट कर दो यहाँ पे, ठीक है जी। तो ये हुआ एक्स वन माइनस के एक्स टू अपॉन में टू, ठीक है, इतना काम हो गया हमारे पास। ओके, ये वेल फंक्शन क्या है, less than is equal to है, ये इक्वल टू तो इसके इक्वल है, ठीक है जी, इसके नहीं, इतने इक्वल है। ओके, तो ये हमारे पास हो गया। Okay, now mod f of x one minus के f of x two less than epsilon होगा कब, इफ जो ये नंबर है हमारे पास कौन सा, ये वाला मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू अपॉन में टू क्या हो, लेस देन एप्सिलॉन हो, ठीक है जी। और mod f of x one minus के f of x two less than epsilon होगा कब, if mod x one minus के एक्स टू लेस देन क्या हो जाए, टू एप्सिलॉन हो जाए, ठीक है जी। Mod f of x one minus के f of x two less than epsilon होगा if mod x one minus के एक्स टू क्या हो जाए जी, less than delta, where two epsilon is equal to हमारे पास क्या हो गया, डेल्टा, ठीक है जी। इतना काम हो गया, ये हो गया। तो यहाँ से हमारे पास जो यूनिफॉर्म कंटिन्यूस की डेफिनेशन है वो सेटिस्फाई हो गई है। F of x one f of x two था, तो यहाँ पे क्या है, एक्स वन एक्स टू है, तो therefore f of x is uniformly continuous in close interval one से टू, ठीक है जी। ये हमारे पास क्या हो गया, यूनिफॉर्म कंटिन्यूस हो गया। जल्दी से नोट कीजिए, आपका फर्स्ट पार्ट फिनिश हो गया।
अब हमारे पास पार्ट सेकंड है। सेकंड पार्ट क्या कहता है, show that f of x square, so that f of x is equal to x square is uniformly continuous, uniformly continuous on close interval 0 से 1। तो इसके बाद थर्ड पार्ट भी बिल्कुल सेम दिया हुआ है, बस इंटरवल चेंज किया हुआ है, माइनस वन से वन किया हुआ है, ठीक है जी। और फोर्थ पार्ट भी बिल्कुल सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। तो सेकंड पार्ट देखते हैं इसका। तो इसके लिए हम क्या करें, let x one comma x two belongs to close interval 0 से 1, ठीक है जी। कंसिडर epsilon greater than 0 be any number, हमने नंबर कंसिडर कर लिया, ठीक है जी। नाउ डेफिनेशन अप्लाई करो, mod f of x one minus के f of x two is equal to mod f of x one की वैल्यू क्या होगी, अगर एफ ऑफ एक्स की वैल्यू एक्स स्क्वायर है तो एफ ऑफ एक्स वन की वैल्यू क्या होगी, एक्स वन का स्क्वायर होगी, ठीक है जी, माइनस के एक्स टू का स्क्वायर होगी, ठीक है। अब यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं हम, कौन सा, a square minus b square, तो x one minus x two into x one plus x two, ठीक है जी। इसको हम अलग अलग कर सकते हैं मोड में, बोलो mod x one minus के x two mod x one plus x two, ठीक है जी। और ये value less than is equal to हो जाएगी हमारे पास किससे, मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू और इसका mod that is mod x one plus के मोड एक्स टू, ये लगा दिया मैंने ब्रैकेट, ठीक है जी। इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर 1 का। ओके, नाउ अब जो ये एक्स वन एक्स टू है ये बिलोंग किससे करते हैं, जीरो वन से बिलोंग करते हैं। तो जो मोड एक्स वन होगा, जो इसकी वैल्यू होगी वो वैल्यू क्या होगी, less than is equal to 1 होगी, हाँ जी। और मोड एक्स टू की वैल्यू भी क्या होगी, less than is equal to 1 होगी, यही होगी ना वैल्यू इसकी, less than is equal to 1, हाँ जी, ठीक है। तो अब therefore mod f of x one minus के f of x two less than is equal to mod x one minus के एक्स टू, ठीक है जी। यहाँ पे एक्स वन के प्लेस पे वैल्यू पुट कर दो 1, इसके प्लेस पुट कर दो 1, ठीक है जी। तो ये क्या आ गया हमारे पास, 2 मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू, ठीक है जी, 2 आ गया वहाँ से। तो f of x one minus के एफ ऑफ एक्स टू, इसका मॉडुलस ये हमारे पास हो गया। अब क्या कहना चाहते हैं हम कि ये नंबर अब साइलेंस से छोटा है, Thus f of x one minus के एफ ऑफ एक्स टू का मोड लेस देन अपसाइलन होगा इफ ये वैल्यू हमारे पास कौन सी है, two into mod x one minus के x two less than epsilon, ठीक है जी। और mod f of x one minus के f of x two less than epsilon होगा इफ हमें चाहिए mod x one x two की वैल्यू, उसके अलावा जो भी है वो हमें नहीं चाहिए, तो इसको लिखेंगे अपसाइलन बाई टू, ये टू है नीचे आ जाएगा, ठीक है जी। हमें सिर्फ इससे मतलब है, हमें ये चाहिए, इसके अलावा कुछ भी हमें यहाँ पे स्वीकार नहीं होगा, उन सभी को हम यहाँ से हटा देंगे, ठीक है जी। और mod f of x one minus के f of x two less than epsilon if mod x one minus के x two less than delta where delta is equal to epsilon by में टू, ठीक है जी। इतना काम हो गया। ये लेस देन अपसाइलन है कब, अगर ये हमारे पास लेस देन डेल्टा है, तो यहाँ से हमारे पास क्या हुए, जो यूनिफॉर्म कंटिन्यूस थी उसकी डेफिनेशन फुलफिल हो गई है, कंप्लीट हो गई है। तो therefore f of x is equal to x square is uniformly continuous, ठीक है जी, ऑन क्लोज इंटरवल वन जीरो से वन। लीजिए क्वेश्चन आपका पूरा हो गया, ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए इसको, फिर करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू कर लेते हैं। ये हमारे पास क्या दिया हुआ है, f defined by f x is equal to x cube is uniformly continuous in the close interval zero to three, ठीक है। क्वेश्चन यही है, बट यहाँ पे क्या कर दिया, एक्स क्यूब कर दिया, इंटरवल जीरो से थ्री कर दिया, ठीक है जी, ओके। और ये हमारा हो गया है फर्स्ट पार्ट क्वेश्चन नंबर टू का, ये चीज़ है, ठीक है जी। तो इसके अंदर हमें अब काम करना है, तो मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर थोड़ा थोड़ा चेंज कर दूँ। कहाँ पे, यहाँ पे जीरो के प्लेस पे थ्री हो जाएगा, ठीक है जी।
जीरो के प्लेस पे क्या हो गया, थ्री हो गया।
नाउ अब इनकी वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, x one cube x two cube, ठीक है जी। और ये फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, प्लस के x one x two x one square x two square this, ठीक है जी। ये वैल्यू हो गई हमारे पास, तो इसको लिखेंगे हम एक्स वन का स्क्वायर एक्स टू का स्क्वायर प्लस के एक्स वन एक्स टू, ठीक है जी। और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, मोड एक्स वन का स्क्वायर, एक्स वन के स्क्वायर का मोड, ठीक है जी, प्लस के mod x one x two, ठीक है, ये हमारे पास हो गया। अब ये वैल्यू हमारे पास क्या होंगी, less than is equal to three होंगी, ठीक है जी, ये less than is equal to three होंगी हमारे पास। तो जब इसके अंदर पुट करेंगे हम तो mod x one minus x two ये तो एज इज रहेगा, यहाँ पे थ्री पुट करेंगे इसके अंदर तो थ्री का स्क्वायर कितना होता है जी, नाइन, यहाँ पे नाइन आएगा, यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई थ्री ये भी क्या बन जाएगा नाइन, तो नाइन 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 तो ये बनेगा हमारे पास ट्वेंटी सेवन, ठीक है जी, इतना काम हो गया, ओके। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन आ गया तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ये ट्वेंटी सेवन हो जाएगा और ये इंटरवल थ्री हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे एक्स क्यूब। लीजिए जी क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है। कुछ किया मैंने, कुछ भी नहीं किया, जस्ट थोड़ा थोड़ा चेंज किया बस। क्वेश्चन सेम है, सेम पैटर्न रहेगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है जी। एक्स वन एक्स टू था, इंटरवल में चेंज कर दिया, जीरो से थ्री था, ओके। यहाँ पे फॉर्मूला लगा दिया हमने, ए क्यूब माइनस के बी क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, ए माइनस के b into a square plus b square plus a b, ठीक है जी, ये फॉर्मूला होता है, हमने फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, इनको अलग अलग कर दिया, और ये वैल्यू क्या है, less than is equal to three होंगी, ठीक है जी, ओके। अब यहाँ पे ये मत करना कि greater than is equal to zero होंगी, जो greater than is equal to zero तो होंगी, बट फिर प्रॉब्लम क्या है, अगर आप ये यूज करते हो जीरो वाले टर्म तो ये क्वांटिटी जीरो बन जाएगी, ये जीरो बन गई तो फिर यहाँ से बचेगा क्या, कुछ भी नहीं बचेगा ना, इसलिए हमने क्या किया यहाँ पे थ्री का यूज किया, ठीक है जी। जल्दी से नोट कीजिए इसको। इसके बाद इसके दो तीन पार्ट है, बिल्कुल सेम पार्ट है, सेम पैटर्न पे काम होगा, ठीक है जी, आप कर लेंगे उनको, आसान है। इसके बाद है हमारे पास question number three, show that the function f defined by this, okay. चलो इसके अंदर भी कुछ चेंज कर दे ऐसा ही नहीं, इसको कर लेते हैं, ठीक है। इसकी स्टेटमेंट थोड़ी सी अलग है, ये ऐसा नहीं है। हमारे पास एफ ऑफ एक्स क्या दिया हुआ है इन्होंने, थर्ड का first part, f of x हमारे पास है टू एक्स स्क्वेयर, ठीक है जी, माइनस थ्री एक्स प्लस के फाइव, ठीक है, यूनिफॉर्म कंटिन्यूस होगा माइनस टू से टू के अंदर, ठीक है जी। बस यहाँ पे ये स्टेटमेंट है और कुछ भी नहीं है, वही सेम काम करेंगे यहाँ पे भी। Let x one x two belongs to close interval minus two से two, consider epsilon greater than zero, be any number, ठीक है जी, हो गया। नाउ अब क्या करते हैं, डेफिनेशन अप्लाई करते हैं। Mod f of x one minus के f of x two is equal to, जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ वहाँ पे एक्स वन पुट कर दो, तो टू एक्स वन का स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स वन प्लस के फाइव, ठीक है जी, minus f of x two, अब टू एक्स टू का स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स टू का एक्स टू प्लस के फाइव, ठीक है जी। इसको ओपन करते हैं, टू एक्स वन का स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स वन प्लस के फाइव माइनस के टू एक्स टू का square minus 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 plus three x two और माइनस के फाइव, ठीक है जी। फाइव से फाइव कैंसिल आउट हो गया, ओके। तो यहाँ से टू, टू यहाँ से कॉमन आ जाएगा, अंदर बचेगा एक्स वन का स्क्वायर माइनस के एक्स टू का स्क्वायर माइनस और ये प्लस, तो यहाँ से माइनस कॉमन आ जाएगा थ्री, तो एक्स वन माइनस के एक्स टू ये बचेगा हमारे पास। अब फॉर्मूला अप्लाई करते हैं यहाँ पे a square minus b square का, तो क्या बनेगा x one minus x two into x one plus x two, ठीक है जी, माइनस के थ्री एक्स वन माइनस के एक्स टू, ठीक है जी, टू। अब यहाँ से x one minus x two common निकाल लें हम, टू तो नहीं, x one minus x two common निकाल लेते हैं, तो अब अंदर क्या बचेगा टू एक्स वन प्लस के टू एक्स टू, ठीक है जी, माइनस के यहाँ से बचेगा थ्री, ठीक है, इतना काम हो गया हमारे पास, ओके। इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर वन का। नाउ अब हमारे पास इसको मॉडुलस में लिख ले अलग अलग करके, less than is equal to mod x one minus के एक्स टू, ठीक है जी, और ये मोड टू तो बाहर निकाल दे, टू मोड एक्स वन प्लस के टू मोड एक्स टू माइनस के मोड थ्री, ठीक है जी, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर वन का, ठीक है। नाउ जो मोड एक्स वन होगा इसकी value less than is equal to two होगी, ठीक है जी, मोड एक्स टू की value less than is equal to two होगी, हाँ जी, क्यों, इंटरवल क्या है माइनस टू से टू है, और माइनस टू तो होगा नहीं, क्यों, क्योंकि मोड की वैल्यू क्या होती है पॉजिटिव होती है, तो less than is equal to two, less than is equal to two, ठीक है जी, तो यहाँ पुट कर दो, तो therefore mod f of x one minus के एफ ऑफ एक्स टू, ठीक है जी, इज इक्वल टू ये हमारे पास बनेगा मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू, क्या हमारे पास is equal to less than is equal to, ठीक है जी, ओके। और यहाँ पे हम टू मोड एक्स वन की वैल्यू कितनी है जी, टू है, ठीक है जी, प्लस के टू, टू है, माइनस के three less than is equal to हमारे पास क्या ये एक्स वन माइनस के एक्स टू, और ये बनेगा हमारे पास टू टू जा फोर, फोर प्लस फोर एट, एट माइनस के थ्री फाइव, क्या बना हमारे पास फाइव बन गया, ठीक है जी। नाउ Mod f of x one minus के f of x two less than epsilon होगा इफ अगर ये क्वांटिटी हमारे पास क्या हो जाए mod x one minus x two into five less than epsilon हो जाए, ठीक है जी। For mod x one minus के f of x two less than epsilon होगा if mod x one minus के एक्स टू क्या हो जाए less than epsilon by five, ठीक है जी। Mod x one minus के f of x two less than epsilon होगा if mod x one minus के एक्स टू क्या हो जाए less than delta, where delta is equal to epsilon by five, ठीक है जी। ये हमारे पास एप्सिलॉन है। तो देयरफॉर अब देखो यहाँ से जो यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस की डेफिनेशन थी वो सेटिस्फाई हो गई। F of x one f of x two less than epsilon है कब, जब हमारे पास x one minus x two का मोड क्या हो लेस देन डेल्टा, ठीक है जी। तो therefore f of x is uniformly continuous. तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या हो गया, यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस हो गया। जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं। क्वेश्चंस बिल्कुल आसान है, ये क्वेश्चन तो आपको कर, सोल्व करते करते याद हो गए होंगे अब तो क्वेश्चन कि पैटर्न क्या रहने वाला है, जस्ट ये वैल्यू चेंज करनी है और काम फिनिश इसका, ठीक है जी।
तो इसके बाद हमारे पास थर्ड क्वेश्चन का सेकंड पार्ट, इसमें सेकंड और थर्ड पार्ट बिल्कुल सेम से दिए हुए हैं।
तो सेकंड पार्ट करते हैं थर्ड क्वेश्चन का।
ये क्या हमारे पास,
so that f of x is equal to is not uniformly continuous on 0 और 1।
one by x सेमी क्लोज इंटरवल हमारे पास
0 से तो ओपन है और 1 पे क्लोज है, ठीक है जी। हमें ये प्रूव करना है कि ये फंक्शन क्या है, यूनिफॉर्मली कंटिन्यूअस नहीं है, हमें ये शो करना है यहाँ पे, ओके। तो यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस नहीं है तो इट मीन्स हम क्या शो करना चाहते हैं, हम ये शो करना चाहते हैं कि एफ ऑफ एक्स वन का मोड एफ ऑफ एक्स टू, ठीक है, ये क्या होगा, ग्रेटर देन एप्सिलॉन हो जाएगा। किसके लिए, if mod x one minus के एक्स टू क्या हो, लेस देन डेल्टा हो। इसके लिए हमारे पास ये कंडीशन एग्जिस्ट कर जाएगी, ठीक है, अगर ये क्या है, यूनिफॉर्मली कंटिन्यूअस नहीं है, ठीक है जी। तो ये कंडीशन हमें शो करनी है यहाँ पे, तो करते हैं शो इसको। तो let delta greater than 0 be any positive integer, हमने एक पॉजिटिव इंटीजर डेल्टा ले लिया, ठीक है जी। नाउ अब क्या करेंगे, यहाँ से कंसिडर करेंगे एक नंबर, let Let us consider n be a positive integer, ठीक है जी, सच दैट कि जो वन बाई एन करेंगे वो हमारे पास क्या होगा, लेस देन डेल्टा होगा। ठीक है जी, हमने एक नंबर एन कंसिडर कर लिया किस प्रकार से कि जो यहाँ पे अगर हम वन एन पुट कर दें तो वन बाई एन जो आंसर आएगा वो क्या होगा, लेस देन डेल्टा होगा। ठीक है जी, ओके, ठीक है। अब यहाँ से एक्स वन के प्लेस पे let x one is equal to one by n और x two is equal to one by n plus one. ठीक है, हमने ये ले लिया। Now mod x one minus के एक्स टू, अब बात करेंगे डेल्टा के लिए, अब साइलेंट के लिए बात बाद में करेंगे। ठीक है, पहले डेल्टा का एग्जिस्ट कराते हैं यहाँ पे। मोड एक्स वन माइनस के एक्स टू है तो एक्स वन की वैल्यू क्या है जी, वन बाई एन है। एक्स टू की वैल्यू क्या है, एन, ये वैल्यू हमारे पास। इसको सोल्व करेंगे एलसीएम लेके n into n plus one, तो ऊपर एन प्लस वन माइनस के एन, ये आएगा हमारे पास एन से n cancel, one by n into n plus one. ठीक है जी, ये हो गया। और ये क्वांटिटी देखो, अगर इसको हम कंपेयर करना चाहिए तो ये क्या क्वांटिटी वन बाई एन से लेस है ये वैल्यू, हाँ जी वन बाई एन से छोटी हो गई, हाँ जी छोटी हो गई उससे। और वन बाई एन किससे छोटा है, डेल्टा से छोटा है। ठीक है जी, ये हमारे पास यहाँ पे एग्जिस्ट कर गया। ठीक है, therefore f of x one minus के एफ ऑफ एक्स टू, इसका मोड हमारे पास क्या हो जाएगा जी, एफ ऑफ एक्स वन, इसके प्लेस हम क्या पुट करें, एफ ऑफ एक्स के लिए क्या है, वन बाई एक्स है। ठीक है, तो एफ ऑफ एक्स वन की वैल्यू क्या होगी, वन बाई एक्स वन होगी। ठीक है जी, one by x one minus के वन बाई एक्स टू होगी, हाँ जी। और वन बाई एक्स वन हमारे पास क्या है जी, एक्स वन यहाँ से वन बाई एन है, तो मैं इसको एक्स वन को यहाँ ले जाऊँ और एन को यहाँ ले जाऊँ तो क्या हमारे पास ये हो जाएगा n is equal to one by x one. बोलो, यहाँ से एन को यहाँ ले जाओ, एक्स वन को यहाँ ले जाओ, तो n one n is equal to one by x one हो गया, यानी वन बाई एक्स वन की वैल्यू क्या है, एन है, तो लिख दीजिए यहाँ पे एन है माइनस के, ये से इसकी वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, एन प्लस वन हो जाएगी। ठीक है जी, इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आता है यहाँ से n minus n minus one, तो यहाँ से एन से तो एन कैंसिल हो जाएगा। ठीक है जी, और ये वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। ठीक है, और जो वन है ये वन हमारे पास क्या है, ग्रेटर देन एप्सिलॉन होगा। कब, अगर जो एप्सिलॉन की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाती है, वन बाई टू। ठीक है, एप्सिलॉन की वैल्यू अगर हम वन बाई टू लेते हैं इस इंटरवल के अंदर से, तो ये वैल्यू तो हमारे पास क्या हो गई, ये वन तो क्या है, बड़ा है एप्सिलॉन से।
ये वैल्यू बड़ी आ गई है तो इट मीन्स हम कह सकते हैं तो therefore mod f of x one minus के f of x two greater than epsilon if mod x one minus के एक्स टू क्या हो, लेस देन डेल्टा। देखो ये वैल्यू तो हमारे पास क्या है, लेस देन डेल्टा है, ठीक है जी, बट ये वैल्यू हमारे पास क्या है, ग्रेटर देन एप्सिलॉन है, ठीक है जी। तो therefore f of x is not uniformly continuous on close in on semi close interval 0 to 1, ठीक है जी। ये था हमारा क्वेश्चन। तो यहाँ पे थर्ड का फर्स्ट पार्ट फिनिश होता है, जल्दी से इसको नोट कीजिए। तो इसके बाद हमारे पास सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट बिल्कुल प्यारे बच्चों सेम दिए हुए हैं, ठीक है जी। इसके बाद हमारे फिर चार पांच क्वेश्चन और बचते हैं, ठीक है, आठ क्वेश्चन तक है। वैसे भी क्वेश्चन हम करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। तब तक वीडियो को एंजॉय करो, अच्छी लगे तो नीचे कमेंट भी कर दो। मिलेंगे फिर जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.